है दोस्तों कैसे आप सब लोग और आज की इस वीडियो में बात करेंगे तो काफी सारी मेरी रिचेंटली वीडियो आई है रियलिमेक्स पर जिनमें कि मैंने आपको दिखाया कैसे आप इसको अप्डेड कर सकते हैं रियल्मी यूई में उसके कुछ फीचर जो कि मैंने 17 सकते हैं यार वैसे तो काफी मतलब कोई difficult method नहीं है काफी easy method लेकिन पता नहीं फिर भी जो मेरी users है जिन लोगों ने वो वीडियो देखिए वो क्यों नहीं कर पाएं तो यह वीडियो खास उन लोगों के लिए बना रहा हूं है कि आप आइकन जो शेप है और डिजाइन उस में realme UI है उसमें कैसे आप आइकन शेप और डिजाइन को चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए देख लेते कैसे जो आप आइकन शेप है और डिजाइनर उसको कैसे चैंज कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप में आपको मिल चुका उन सम्में से में यहां पर यूज करें मतलब काम करें तो सबसे पहला आपको अपनी होमी स्क्रीन पर जाना है और यहां पर टैप करके रखना है और यहां नीचे आपको श्रेटिंग का जो एक ओप्शन है वह दिखने के लिए मिलेगा उसके दूद को ह नहीं विंडों आप पर ओपन हो किया जाती है यहां पर कुछ शेटिंग्स आप अपको दिखते हैं तो यहां पर नीचे स्क्रोल करना और यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से और जो आपका आइकन है उसको बंद करके यहां पर कुछ इस अपर काफी सारे मतलब इस टाइल दिये गई है जिनको आप कुस्टमाइज कर सकते हैं तो सब्सक्राइब करना है अगर आपको कुस्टम करना है अपने अकोडिंग तो गूगल के जो इस टोख यहां पर एंडूड है उसमें कुछ इस टाइप क्या आपको देखने के सब्सक्राइब करना से तो काफी अच्छा फीचर है और काफी मैंने से पहले वीडियो में बताया था लाकि कोई नहीं एक छोटी सब्डेट उन लोग लिए ती जो नहीं कर पा रहे थे यार आयोप आप अपने जो आइकन से यहां से चेंज कर सकते हैं अगर आप चैंज कर सब्सक्राइब करना था और आप डिजाइन से अपने अकोर्डिंग चूज कर सकते थे या बना सकते थे तो आयोप आपने अपने जो रियल्मी एक्स या फिर रियल में कोई भी फोन है उसके डिजाइन कर लिए और आपको अच्छे समझ में आ गया होगा अगर आपको अपने आपको आपको comenz भी में आपको अच्स या गरो आपको अच्त कर लिए auf दो कोई एम सब्सक्राइब कर्को एंजा आपको आपको अगल कर आपको अच्छाइब का आपको अच्काइन PATRICK wraष्ब को आपको यांजा करे पृटार को श्सक्तर आपको भी में आपको अच